नमस्कार। प्रमुख हिंदी कहानियाँ और भारतीय समाज पाठ्यक्रम के अंतर्गत जारी व्याख्यान श्रृंखला में आज मैं चर्चित कथाकार अज्ञेय की कहानी शरणदाता पर बातचीत करूँगा। शरणदाता कहानी हिंदी कथा साहित्य की एक अत्यंत ही महत्वपूर्ण और चर्चित कहानी रही है। आप सब जानते हैं कि अज्ञेय हिंदी कथा साहित्य में मनोवैज्ञानिक यथार्थ को रेखांकित करने वाले कथाकार के रूप में ख्यात रहे हैं। उन्होंने रोज और जयदोल जैसी चर्चित कहानियाँ लिखी, शेखर एक जीवनी जैसा अमर उपन्यास लिखा। इन उपलब्धियों के साथ साथ अज्ञेय हिंदी साहित्य में सप्तकों के संपादक के रूप में भी जाने जाते हैं। उन्होंने तार सप्तक के साथ साथ दूसरा, तीसरा और चौथा सप्तक नाम से पत्रिका यानी पुस्तक का संपादन भी किया। प्रस्तुत प्रसंग में शरणदाता कहानी इस अर्थ में अलग और महत्वपूर्ण कहानी है कि यह अज्ञेय के स्वभाव के विपरीत विभाजन की पृष्ठभूमि पर लिखी गई कहानी है, जो विभाजन के पश्चात भारत की जो समस्याएँ आईं, जो सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ा, उस पर केंद्रित करके यह कहानी लिखी गई है। व्यक्ति मन के यथार्थ के साथ साथ समाज मन को भी रेखांकित करने की दिशा में इस कहानी की अत्यंत बड़ी भूमिका रही है। देवेंद्र लाल और रफ़ीकुद्दीन दो मित्र हैं और दोनों के बीच में किस तरह से सौहार्द था, एक साथ उठना बैठना मोहल्ले में देवेंद्र लाल और रफ़ीकुद्दीन साहब का। लेकिन सांप्रदायिक विद्वेष ने दोनों के बीच एक बड़ी वैमनस्य की दीवार खड़ी कर दी। यही इस कहानी का मर्म है। दोनों ने बहुत कोशिश करके बचाने की भी कोशिश की कि बीच में दीवार न आए, और यही वजह थी कि सांप्रदायिक दंगे के बीच में जब एक एक कर मुस्लिम बस्ती में रहने वाले लोग, रहने वाले हिंदू लोग छोड़ के बस्ती से जा रहे थे तो रफ़ीकुद्दीन के बार बार के अनुरोध के पश्चात देवेंद्र लाल ने जाने से इनकार कर दिया। लेकिन स्थिति ऐसी रही कि देवेंद्र लाल को अंततः वह अपना घर छोड़ना पड़ा, जहां वर्षों से रह रहे थे। रफ़ीकुद्दीन बार बार मना करते हैं। इस कहानी का कथानक यही से शुरू होता है कि मेरे रहते आप इस मोहल्ले से कैसे चले जाएंगे, यहाँ से कैसे चले जाएंगे। लेकिन धीरे धीरे जब सांप्रदायिकता की आंच उस मोहल्ले तक पहुँची तो ऐसी स्थिति में वह भी रोक नहीं पाए। और कहानी उनकी व्यवस्था को बताती है, जिसमें एक वाक्य रफ़ीकुद्दीन साहब बार बार बोलते हैं, आखिर तो लाचारी होती है। जब ये बोलते हैं देवेंद्र लाल से कि आखिर तो लाचारी होती है, तो देवेंद्र लाल को थोड़ा संदेह होता है। उनको लगता है कि आ, कुछ गड़बड़ है और जिसको कि रफ़ीकुद्दीन साहब छुपाना चाह रहे हैं, बता नहीं रहे हैं। वो कहते हैं आप परेशान न रहिए, आपके सामने मैं समझ सकता हूँ कि बहुत बड़ा दबाव है, मुझे इस मोहल्ले से निकल जाने दीजिए। देखिए रफ़ीकुद्दीन समझते तो हैं कि अब बहुत देर तक और दूर तक देवेंद्र लाल की हिफाजत वे कर नहीं पाएंगे, लेकिन फिर भी वे कहना नहीं चाहते और अंततः निर्णय ये लेते हैं कि शेख अताउल्ला जो बगल में रहते हैं उनके उनके गैराज में इनको जगह दे दी जाए। और गैराज में जगह देने का मतलब ये था कि वहाँ किसी की आवाजाही नहीं हो सकती और वहाँ पर ये सुरक्षित रहेंगे। जब दंगे का ये माहौल समाप्त हो जाएगा तब ऐसी स्थिति में उनको बाहर निकाला जाएगा। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि जब शेख अताउल्ला के उस गैराज के अहाते में वो रहने लगते हैं और वहाँ पर एक तो बहुत मार्मिक चित्रण जिसका मैं कुछ उद्धरण भी आपके सामने आगे के व्याख्यान में प्रस्तुत करूँगा। लेकिन वो कथा आपके लिए जानना ज़रूरी है कि वहाँ का जो दृश्य था वो बहुत विचलित होते हैं, क्योंकि वहाँ पर 24 घंटा कमरे में कैद रहना होता है, बाहर दंगों की आवाज़ आ रही है, करें क्या, बाहर निकलने से भय लगता है, भीतर का वातावरण वैसे भी बहुत एकांत है इसलिए भयातुर है। अंत में वह जैसे कहते हैं कि लोग एकांत में पशु पक्षियों से संवाद करके जीवन जी लेते हैं, तो वहीं पर उनको एक बिलार मिलता है। एक बिलार जैसे एक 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 पशु के रूप में बिलार आता है और बिलार से उनकी मैत्री हो जाती है और उससे संवाद की प्रक्रिया में देवेंद्र लाल जी बहुत सारी जीवन की बातें करते हैं और यहाँ पर अज्ञेय ने अपनी अपनी कथात्मक विन्यास के दायरे में उनके मन का, देवेंद्र लाल के मन की तमाम गुत्थियों को खोला है कि कैसे एक आदमी मनुष्यों से डर करके जब पशु के पास जाता है तो धीरे धीरे कैसे उसकी मन की गांठें खुलने लगती हैं और उसकी पीड़ा सामने आती है, क्योंकि आदमी तो उनके पास रहा नहीं जिसे वो बता सकें। चारों ओर सांप्रदायिक विद्वेष का भय है। तो ऐसी स्थिति में वह बिलार से ही तरह तरह के संवाद करते हैं और उसी में शेख अताउल्ला के घर से जो टिफ़िन में खाना आता है एक मीटिंग का, उसी में सेकंड टाइम तो रात में तो खाना नहीं खाते, तो जो बचता है वह बिलार को दे देते हैं। ये ये है प्रसंग। और कहते हैं ले तू भी खा, आ, मेरी तरह तू भी यहाँ पर अकेले है तो चलो हम लोग मिल कर के खाते हैं। इस तरह से बिलार आ, उनके साथ बहुत परच जाता है। तो व्यक्ति और पशु का जो जो प्रेम है और जितना प्रगाढ़ बंधन है, जितना आत्मीय साहचर्य है, वो इस कहानी को एक नई ऊंचाई ले जाता है और ये बताता है कि आदमी पर विश्वास करना तो कठिन है, लेकिन बिलार जैसे पशु पर विश्वास किया जा सकता है, कम से कम वह हत्या नहीं करेगा या वह हिंसक नहीं हो सकता। इसी कथा में एक ऐसा मोड़ आता है कि एक दिन उनका टिफ़िन का भोजन आता है और टिफ़िन के भोजन में एक पत्र रहता है, एक छोटा सा नोट रहता है और नोट है शेख अताउल्ला की बेटी के द्वारा लिखा गया, जिसका नाम है जेबू निसा, जिसको जैबू जैबू बोलते हैं। और उसमें लिखा हुआ था कि आप रोज़ तो खाना खाते रहे होंगे, लेकिन आज का खाना ज़रा कुत्ते को खिला करके खाइएगा। अब सवाल यह था कि वो विचलित हो गए कि यहाँ कुत्ता कहाँ पाऊँ। फिर उनको अचानक ध्यान आया कि बिलार है, तो उन्होंने सोचा कि क्यों न प्राण रक्षा में इस भोजन का प्रयोग इस बिलार पर कर दिया जाए। अब आप देखिए कहानी कैसे मोड़ लेती है। देवेंद्र लाल नहीं चाहते, यह काम नहीं चाहते, क्योंकि उन्हें संकेत मिल चुका है कि इस भोजन में जहर है। तभी जेबू निसा जो शेख की बेटी थी उसने संकेत किया है, लेकिन वह करें क्या, उनको विश्वास नहीं होता और वह खाना खिलाने का प्रयोग उस बिलार पर करते हैं। और स्थिति ये रहती है कि उस समय के जो बिलार और उनके बीच का जो संवाद है वो भी बहुत मार्मिक है, उसका भी मैं जिक्र करूँगा। अभी तो मैं आपको कथानक के बारे में बता रहा हूँ कि ताकि आप उस कनाथक के कथानक के जो विविध सेंटर्स हैं, जो विविध केंद्र हैं, उनकी जानकारी आपको मिल जाए। वो कहते हैं वहाँ पर कि देखो आ, मेरे साथ शेख जो करना चाहते हैं मैं वही तुम्हारे साथ करना चाहता हूँ।
मैं नहीं जानता कि इस भोजन में क्या है, इसका क्या असर होगा। वो मुझे मारना चाहते हैं या नहीं मारना चाहते, लेकिन मैं तुम्हें नहीं मारना चाहता। लेकिन मेरे सामने मजबूरी है कि मैं और कुछ कर नहीं सकता, इसे ले तू खा। और भी जो खीर आती है, खीर को उस बिलार को खिला देते हैं। बिलार थोड़ी देर बाद घूरता है, चिघाड़ता है, चिल्लाता है और उछाल मार करके दीवार के पास चला जाता है और बहुत बहुत तेज देवेंद्र लाल को घूरता है। ये भी कहानी का बहुत ही मर्म स्पर्शी चित्रण है। बहुत तेज उनको घूरता है और फिर चुपचाप उसके प्राण का अंत हो जाता है। अब ऐसी स्थिति में बहुत ही कारुणिक स्थिति आ जाती है। फिर एक बार दिल्ली के आकाशवाणी पर वो एक नोट भेज करके यह घोषणा करवाते हैं कि सांप्रदायिक दंगे में अगर उनके परिवार के लोग कहीं भी बचे हों, क्योंकि उस समय आकाशवाणी ही एकमात्र साधन था जिसमें कि इसके माध्यम से सूचना दी जा सकती थी, तो वहाँ पर उनकी आकाशवाणी के इस सूचना को वही बेटी जिसने उनका जीवन बचाया था, जेबुनिसा, सुन लेती है। और फिर उनके द्वारा दिए गए पते पर जेबुनिसा ने एक पत्र भेजा और यही पत्र इस कहानी का असल में कथानक के भीतर का अंतर्वस्तु है, जो कहती है, और वो भी उद्धरण मैं आपके सामने रखूँगा। वह कहती है कि वह मैं ही थी। अब कहानी यहाँ खुलती है कि किसने जीवन बचाया था। वह मैं ही थी जिसने पत्र लिख करके आपका जीवन बचाया था। मैंने कोई एहसान आप पर नहीं किया था, कोई आभार नहीं जता रही हूँ, लेकिन केवल यह कहना चाहती हूँ कि सांप्रदायिक विद्वेष में अगर कभी आपके भाई बंधु कभी फंसे हों तो आप वैसे ही मदद कीजिएगा जैसे मैंने आपकी मदद की थी। मैं सिर्फ यही आपसे जीवन की भीख मांगती हूँ और यही आपसे विनती करती हूँ। तो आप देखें कि जो कि जो कि जो ये स्थिति है इस कहानी में, यह इस कहानी को एक अत्यंत ही मार्मिक और रोचक बना देती है। कहानी बहुत ही भावाकुलता के दायरे में शुरू होती है और बहुत ही त्रासद नियति को प्राप्त होती है। और इस कहानी में, इसके कथानक में अज्ञेय ने बार बार यह दिखाने की कोशिश की है कि विभाजन ने न केवल सीमाओं को विभाजित किया बल्कि उसने दिलों को भी बांट दिया। आप देखिए कि सौहार्दपूर्ण जीवन जी रहे दो धर्मों के बीच, जिनका विभाजन से कोई लेना देना नहीं था, लंबी खाई पैदा कर दिया था, जिससे दो समुदाय हंसते खेलते भी एक दूसरे के जान के प्यासे हो गए थे। यह विभाजन केवल दो देशों का गठन ही नहीं था, बल्कि परस्पर के सहमेल से जी रही दो संस्कृतियों का भी विभाजन था।
इस कहानी में लाहौर के दंगों के फलस्वरूप देवेंद्र लाल और रफ़ीकुद्दीन के साथ यही घटित होता है और जो अपने समापन में, जैसा मैंने कहा कि बहुत ही हृदय विदारक है। और ये कथानक के बारे में मैंने आपको बताया ही कि यह लाहौर के दंगों से जुड़ा हुआ कथानक है, जहां मोजंग के मोहल्ले में घनी बस्ती है और मोजंग के मोहल्ले से यह दंगा शुरू होता है, जिसमें ज़्यादातर हिंदू परिवार के लोग दंगे में छोड़कर भारत चले आए थे या फिर हिंदू बहुल इलाके में रह गए, चले गए थे। और एक और बात है कि मोजंग का यह इलाका बहुत ही सांप्रदायिक सौहार्द का बहुत ही शानदार प्रमाण था। मोजंग में कभी दंगे नहीं होते थे, लेकिन यहाँ पर जब दंगे शुरू होते हैं तो पूरा के पूरा विभाजन के पृष्ठभूमि में पूरा के पूरी जो गणित है, वो संबंधों के गणित है, सद्भाव की गणित है, वो पूरी गड़बड़ा जाती है। आप देखें, कुछ उदाहरण मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि जब वो रफ़ीकुद्दीन से जोर दे करके देवेंद्र लाल कहते हैं कि अब देखिए मुझे बहुत डर लगता है यहाँ पर रहना अपने मोहल्ले में, मुझे जाने दीजिए। तो वो जो संवाद है वो कहते हैं रफ़ीकुद्दीन, यह कभी हो नहीं सकता देवेंद्र लाल जी। और रफ़ीकुद्दीन वकील की वाणी में यह जो आग्रह था यह इस कहानी को बहुत ही आत्मीय ढंग से आरंभ करवाता है। लेकिन धीरे धीरे यह आत्मविश्वास लगातार टूटता चला जाता है और दोनों के बीच परस्पर जो गहरी मित्रता थी उसके बीच फाँक आने लगती है। इस फाँक के पीछे न रफ़ीकुद्दीन जिम्मेदार हैं, न देवेंद्र लाल जिम्मेदार हैं, वो हालात जिम्मेदार हैं, क्योंकि कभी रफ़ीकुद्दीन के मन में मलिनता नहीं थी जैसे कि आगे चल कर के शेख के मन में मलिनता आई। और उस मलिनता के न होने का सबसे बड़ा प्रमाण है ये है कहानी का यह हिस्सा जो मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ, जो जो शरणदाता कहानी का बहुत ही मार्मिक हिस्सा है। जब रफ़ी रफ़ीकुद्दीन जोर देकर कहते हैं, नहीं साहब, हमारी नाक कट जाएगी, कोई बात है भला कि आप घर बार छोड़कर अपने ही शहर में पनाह गजी हो जाएं? हम तो आपको जाने न देंगे, बल्कि ज़बरदस्ती रोक लेंगे। मैं तो इसे मेजॉरिटी का फ़र्ज़ मानता हूँ कि वह माइनॉरिटी की हिफाजत करे और उन्हें घर छोड़कर भागने न दे। हम पड़ोसी की हिफाजत न कर सके तो मुल्क की हिफाजत क्या खाक करेंगे? और मुझे पूरा यकीन है कि बाहर की तो खैर बात ही क्या है, पंजाब में ही कई हिंदू भी जहाँ उनकी बहुतायत है ऐसा ही सोच रहे होंगे। आप न जाइए, न जाइए, आपकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी मेरी है। और यह सब जब हो रहा था, आप देखिए कि मेजॉरिटी, माइनॉरिटी, हिफाजत जैसे शब्द इस कहानी में जो बार बार आते हैं और रफ़ीकुद्दीन बार बार आश्वस्त करते हैं देवेंद्र लाल को कि आप कैसे चले जाएंगे, तब तक अचानक एक हुल्लड़ आ जाता है और उस जो हुल्लड़ आता है उस हुल्लड़ में बहुत सारे दंगाई शामिल रहते हैं और उसी के ठीक पहले, उसी के ठीक पहले देवेंद्र लाल से विशेष अनुरोध करके रफ़ीकुद्दीन अपने घर उन्हें बुला लेते हैं और जैसे ही घर बुला देते हैं, अगले दिन ये घटना हो जाती है कि देवेंद्र लाल का घर दंगाई लूट लेते हैं। अब जब दंगाई उनके घर को लूट लेते हैं तो बहुत वो विचलित होते हैं और फिर वह बड़ी पीड़ा से वो कहते हैं कि यह दिन भी मेरी ज़िंदगी में देखने का था कि आज़ादी के नाम पर, तो कहते हैं कि क्या आज़ादी के नाम पर मुझे यह दिन भी देखना था या अल्लाह। तो उनकी जो पीड़ा है, उनकी जो रफ़ीकुद्दीन की पीड़ा है, वो यहाँ पर खुल करके सामने आती है। और आप देखें कि यह कहानी फिर धीरे धीरे आगे बढ़ती है और इसके बाद जो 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 दबाव बनता है उस पूरे परिवेश पर, वो एक तरह के उदासी का, विरक्ति का, अराजय, अराजकता का, ये पूरा के पूरा वातावरण बनता है। और हर संभव स्थिति ये आती है कि आखिर तो लाचारी होती है कहते हुए बहुत ही विचलित हो जाते हैं रफ़ीकुद्दीन। और अंततः जैसा मैंने कहा था कि शेख अताउल्लाह के घर उन्हें छोड़ दिया जाता है, जहां ज़ेबुन्निसा ने उनकी मदद की थी। अब वहाँ पर पहुँच करके वहाँ पर एक जो जो देवेंद्र लाल हैं वह थोड़े दार्शनिक हो जाते हैं, क्योंकि संघर्ष में और और पीड़ा में आदमी यानी मनुष्य थोड़ा बहुत दार्शनिक हो ही जाता है। तो ऐसे में यह वाक्य बहुत ही बहुत ही दार्शनिक भी है और बहुत ही मारक है। जब आगे लिखते हैं कि देवेंद्र लाल ने जाना कि दुनिया में खतरा बुरे की ताकत के कारण नहीं, अच्छे की दुर्बलता के कारण है। भलाई की साहसहीनता ही बड़ी बुराई है। अब आप देखिए कि यह जो भलाई की साहसहीनता ही सबसे बड़ी बुराई है, यह इस कहानी में बताता है, इस कहानी का निचोड़ प्रस्तुत करता है और यह दिखाने की कोशिश करता है कि जिन्हें बोलना चाहिए वे चुप हैं या कम बोलते हैं। तो इस जो ये जो अंतर्वस्तु है, उस अंतर्वस्तु को कुल मिला जुला करके आप इस रूप में दर्ज कर सकते हैं कि सांप्रदायिक विद्वेष की आग में जलता हुआ समाज सद्भाव को बहुत दूर तक लेकर बढ़ नहीं सकता। यह इस कहानी की मुख्य अंतर्वस्तु है। यह कहानी अपनी कथा रचना में अनेक सांस्कृतिक और सामाजिक प्रश्न भी खड़े करती है, जिससे यह पता चलता है कि कथाकार ने जीवन के परस्पर विश्वास, प्रेम और सौहार्द को सांप्रदायिकता की आंच में खुद जलते हुए देखा था। और यह भी है कि यह कहानी मानवीय रिश्तों के क्षण की कहानी है, जो ये बतलाती है कि मनुष्य किस तरह अपने धर्म व संकीर्णता का गुलाम है।
अब आप देखें कि ये जो ये जो निष्कर्ष था अंतर्वस्तु का, यही वह परिवेश देता है, यही वह परिवेश देता है जिसमें कि एक बहुत विचलनकारी स्थिति पैदा हो जाती है। और परिवेश क्या है? मैंने पहले कहा कि वह विभाजन की पृष्ठभूमि में लाहौर के मोजंग इलाके में, और वो कहीं धरती का कहीं भी इलाका, पाकिस्तान का कोई इलाका हो सकता था जहाँ पर कि यह एक परेशानी खड़ी होती है, परिवेश बहुत विषाक्त हो जाता है। वर्षों से रह रहे एक साथ सहचर भाव से, प्रेम भाव से हिंदू मुसलमान परिवार जो रह रहे थे, वो एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। और हम लोगों ने विभाजन की त्रासदी पर बहुत सारे उपन्यास, बहुत सारी कहानियाँ हम लोगों ने देखी हैं और कैसे रातों रात वो सारे संबंध बिखर जाते हैं और कैसे मनुष्यता शर्मसार होती रही है। इस पर तो भीष्म साहनी का बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास खुद तमस भी है, जिसकी जिसके बारे में शायद आप लोग जानते होंगे। तो आप देखें कि वो जो वो जो वो जो मोजंग का जो पूरा के पूरा इलाका है, वह किस तरह से हुल्लड़ों के, दंगाइयों के भेंट चढ़ गया है, वह पूरा के पूरा इसमें, इसके वातावरण विन्यस्त है। एक जगह कथाकार ने लिखा है, हुल्लड़ मोजंग में आ पहुँचा है। शाम होते होते उनका निर्निमेष आँखों के सामने ही उनके घर का ताला तोड़ा गया और जो कुछ था लूट लिया गया। रात को जहाँ तहाँ लपटें उठने लगीं और भादों की उमस धुआँ खाकर और भी गला घोंटू हो गई। स्पष्ट है कि इस कहानी का जो परिवेश है, ये दम घोंटू परिवेश है, जो कि निरंतर इस कहानी में बढ़ता ही जाता है और अंत तक वो जो बिलार जिन ही वजहों से बिलार मृत्यु को प्राप्त होता है, वह यह परिवेश निरंतर और भी सघन और अंधकार पूर्ण हो जाता है। इतना ही नहीं, खुद इस इस कहानी में मरीज़ देखने गए एक डॉक्टर की भी हत्या होती है, जबकि उसके साथ खुद दो मुसलमान थे और डॉक्टर हिंदू था, लेकिन वो मुसलमान हिंदू डॉक्टर की सुरक्षा नहीं कर पाए। इसी प्रकार कहानी में एक रेलवे के कर्मचारी की भी केवल इस नाते हत्या कर दी जाती है कि उन्होंने तमाम हिंदू परिवार के निराश्रित लोगों को अपने घर में जगह दी थी। इस पूरे विषाक्त वातावरण को ज़रा कहानी की इन पंक्तियों में देखें जो मैं पढ़ना चाहता हूँ, जो शरणदाता कहानी के विषाक्त वातावरण को स्पष्ट करने के लिए पर्याप्त है। ये उद्धरण सुने। विषाक्त वातावरण, द्वेष और घृणा की चाबुक से तड़फड़ाते हुए हिंसा के घोड़े, विष फैलाने को संप्रदायों के अपने अपने संगठन और उसे भड़काने को पुलिस और नौकरशाही। देवेंद्र लाल को अचानक लगता है कि वह और रफ़ीकुद्दीन ही गलत हैं, जो कि बैठे हुए हैं, जबकि सब कुछ भड़क रहा है, उफन रहा है, झुलस रहा है और जल रहा है।
और वे लक्ष्य करते हैं कि वह अस्पष्ट स्वर जो वे रफ़ीकुद्दीन की बातों में पाते थे धीरे धीरे कुछ स्पष्ट होता जा रहा है एक लज्जित सी रुखाई के साथ। अब आप देखें कि यह जो लज्जित सी रुखाई के साथ का जो परिवेश है, वह लज्जित सी रुखाई के साथ का जो परिवेश है, कितना, कितनी मनुष्यता को शर्मसार करता है और जिसकी नियति बिलार की हत्या में होती है। तो यहाँ पर जो कहानी का वातावरण है वो बहुत ही सांकेतिक और प्रतीकात्मक हो जाता है, जिसमें बिलार महज एक बिलार नहीं रहता, बल्कि वह एक सामाजिक विचार हो जाता है जो दंगों की आग में लगातार जल रहा होता है। तो आप देखिए कि इस रूप में इस कहानी का जो विभाजन कारी परिवेश है, उसमें त्रासदी है, अविश्वास है, घृणा है और बदले की भावना है, जिसे दो चरित्रों के माध्यम से जीवंत कर दिया गया है। इसी परिवेश के भीतर से ये चरित्र विकसित होते हैं, जिसमें देवेंद्र लाल, रफ़ीकुद्दीन और जेबू निसा का चरित्र है। अब आप देखें कि इसमें जो चरित्र है देवेंद्र लाल का और रफ़ीकुद्दीन का और और जेबुन्निसा का, जैसा मैंने पहले कहा कि यह यह परिवेश की पीड़ा से विकसित हुआ चरित्र है। ये चरित्र परिवेश के दबाव से अपना विकास करते हैं। यह अच्छे परिवेश के भीतर से विकसित चरित्र नहीं है, क्योंकि सांप्रदायिक दंगों के बीच में धीरे धीरे जब रफ़ीकुद्दीन का चरित्र बढ़ता है, देवेंद्र लाल का चरित्र दिखाई देता है, देवेंद्र लाल परस्पर एक दूसरे में दोनों विश्वास करते हैं, फिर एक दूसरे के प्रति अविश्वास बनता है और इस विश्वास और अविश्वास के द्वंद्व से यह कहानी, इन दो चरित्रों के आपसी संवाद से यह कहानी आगे बढ़ती है और यह कहानी आगे बढ़ती हुई बढ़ती हुई जेबुन्निसा तक पहुंचती है। क्योंकि जैसा मैंने कहा कि दो स्थितियाँ दो स्थितियाँ हैं, दो धर्म हैं, लेकिन मन एक है, भाव एक है और और अंतरंगता और साहचर्य एक है। लेकिन धीरे धीरे कैसे परिवेश में ये एक विषैला धुआं व्याप्त होता है और विषैला धुआं धुएँ, विषैले, इस विषैले धुएँ में धुधुआता हुआ सामाजिक संबंध है जो धू धू करके जलता हुआ दिखाई देता है। तो इस पूरी कहानी से ऐसा लगता है कि इसके इसके जो चरित्र हैं, वो चरित्र हैं, वह वह परिवेश के दबाव में निरंतर विकसित होते हैं और निरंतर अलग होते हुए चले जाते हैं। और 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 उसके बाद स्थिति ये रहती है कि जेबुनिसा जैसा प्रशस्त और प्रांजल चरित्र इस कहानी के भीतर से उभरता है।
क्योंकि जैस क्योंकि जैसा कि मैंने पहले बताया कि जेबू निसा अपने पिता शेख के खिलाफ जा कर के वो बगावत करती है और जो शेख देवेंद्र लाल की जान लेना चाहते हैं उनकी जान बचाती है। तो आप कह सकते हैं कि यह कहानी अपने चरित्रों के माध्यम से एक सुंदर और उदात्त नोट के साथ समाप्त भी होती है कि चाहे जितना अंधकार हो, चाहे जितना, जितनी घनीभूत पीड़ा हो, लेकिन कहीं न कहीं चरित्रों में एक उज्जवल पक्ष तो होता ही है, एक उदात्त पक्ष तो होता ही है जो स्थितियों को संभाल लेते हैं। और यह भी है कि मनुष्य हालात का मारा होता है, क्योंकि बार बार आखिर यह तो लाचारी है, जब रफ़ीकुद्दीन कहते हैं तो क्यों कहते हैं? वो इस नाते कहते हैं कि उन, उनके उनके यहाँ मुस्लिम बस्ती के बहुत सारे लोग आते हैं और दबाव बनाते हैं कि आप क्यों इसको सुरक्षा दे रहे हैं, इसको निकालिए, इसको बाहर करिए। और बार बार उनको धमकियाँ दी जाती हैं अल्लाह के नाम पर, इस्लाम के नाम पर। लेकिन धीरे धीरे वे देवेंद्र लाल को सरेंडर तो नहीं करते, यानी उनको बाहर तो नहीं निकालते, लेकिन धीरे धीरे देवेंद्र लाल से वह विमुख होने लगते हैं उस मजबूरी को लेकर के। तो कुल मिला जुला करके आप देखें कि ये जो आखिर तो लाचारी है, यह ला, एक लाचार व्यक्ति के रूप में सामने आती है और यह कहानी का जो पूर्व पक्ष है वह अंततः विद्वेष के दायरे में घनीभूत हो, होता हुआ देवेंद्र लाल की हत्या की कोशिश तक पहुंचता है। और ऐसे में आप देखिए कि रफ़ीकुद्दीन की आंखों में निरंतर एक पराजय की भावना हमेशा दिखाई देती है और चुपचाप पूरे दृश्य को वो देखते रहते हैं और बार बार आज़ादी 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 को वह प्रश्नांकित करने की कोशिश करते हैं। अब और इस ऐसी स्थिति में आप देखेंगे कि यह जो कहानी है निश्चित रूप से हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और क्योंकि यह कहानी हमारी संवेदना को और और कह सकते हैं कि हमारे अंतर मन को बार बार कुरेदती है और उस उस अकलियत के बीच, सांप्रदायिक विद्वेष के बीच में जब कोई मज़लूम होता है तब उसकी हमें याद दिलाती है। तो कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि जब कभी अकलियत का मज़लूम हमारे सामने हो, अर्थात सांप्रदायिकता का उन्माद हमारे सामने हो, तो हमें करना क्या चाहिए? यह जेबुनिसा के उस नोट से पता चलता है जहाँ से यह कहानी समाप्त होती है। अज्ञेय ऐसा क्यों कहना चाहते हैं? क्योंकि अज्ञेय को मालूम है कि सांप्रदायिक सद्भाव जब बिगड़ता है तो केवल देश और उसकी संस्कृति ही शर्मसार नहीं होती, बल्कि पूरी मनुष्यता ही संकटग्रस्त होती है। वो पूरा के पूरा विश्वास भी क्षरित होता है।
जो बचपन से जवानी से होते हुए बुढ़ापे तक दो कौमें, दो धर्म के लोग एक साथ रह करके, बोल करके बनाए रहते हैं या बचाए रहते हैं। तो यह कहानी प्रकारांतर से उस सांप्रदायिक सौहार्द को बचाने की भी कहानी है। और अज्ञेय ये चाहते हैं शरणदाता कहानी के माध्यम से कि कोई भी समुदाय और किसी भी समुदाय के लोग ऐसे शरणदाता न बने कि शरण देते हुए उस व्यक्ति के खून के प्यासे हो जाएं, जैसा शेख अताउल्ला हो गए थे। तो ये कहानी जो शरणदाता है, अपने कथानक, अपने परिवेश और अपने चरित्र में और कुल मिलाकर अपने अंतर्वस्तु में यही संदेश देती है कि शरणदाता का होना जिम्मेदारी के एहसास का होना है, अपनत्व की भावना का होना है, अपने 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 लोगों की रक्षा की भावना का होना है। इसे बचाने की ज़रूरत है। और मुझे लगता है कि जो भी पाठक, जो भी श्रोता इस कहानी को पढ़ेंगे, सुनेंगे, समझेंगे, वे इस बात से सहमत होंगे कि मनुष्य और उसकी मनुष्यता धर्मों से, जातियों से, वर्णों से बहुत बड़ी होती है। इसलिए किसी भी रूप में हमें इस मनुष्यता को बचाना है, ये मानवीय उदात्त भावना को बचाना है। और इसके लिए अगर यह कहानी हमें प्रेरणा देती है तो हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। आपने इस व्याख्यान को सुना, बहुत बहुत धन्यवाद।